आज हम देखेंगे कि एक Raised Bed में आप कैसे प्याज को कैसे उगा सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, बिल्कुल जो मिट्टी है मेरी वो इसमें कंपोस्ट मिला हुआ है फोर्टी परसेंट और सिक्सटी परसेंट इसमें गार्डन सॉइल है। बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी जो है वो हमने कर ली है। इसमें लीफ कंपोस्ट भी है, तो जो एक्स्ट्रा लीफ है ऊपर से वो मैंने निकाल दी है। और आपको देखना है कि अब प्याज को आपको कैसे लगाना है। ये देखिए, प्याज एकदम आपके अलग अलग पौध को कर लेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि आपको प्याज को ऊपर से थोड़ा सा उसको ट्रिम कर देना है, ऊपर से काट देना है। इस तरीके से आप उसको प्याज को जो है वो आ, काट सकते हैं। एक एक करके काटना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो मैंने क्या करा कि मैंने इकट्ठा इसको एकदम पकड़ लिया है और लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट जो है उसको वहाँ से पकड़ के इसको ऐसे काट दिया गया है। इसके बाद आपको करना ये है कि प्याज को जो है वो हम लाइन में लगाएँगे यहाँ पे और थोड़ा सा जिगजैग इसमें लगाएँगे, तो उसमें क्या होगा कि आप जो है काफ़ी उसको डेंसली प्याज को लगा सकते हो, क्योंकि जो Raised Bed है वो छोटा सा हमारा। तो देखिए इस तरीके से हम जो है प्याज को ये लगा देंगे। एक रो जो है प्याज की वो हम पहले लगा देंगे और उसके बाद जब नेक्स्ट, अब देखिए जो नेक्स्ट रो मैं लगा रहा हूँ उसमें बिल्कुल आपका जगह वो जिग जैग है, बीच में गैप है और यहाँ पर प्याज है। तो इससे क्या होगा कि आपको जो है ग्रोथ करने में जो ग्रोथ होगी प्याज की वो अच्छी हो जाएगी। हालाँकि आप काफ़ी कंजस्टेड इसको बो रहे हैं तो तो भी जो है वो प्याज का जो दाना होगा काफ़ी बड़ा साइज़ उसका निकलेगा, क्योंकि उसको ग्रोथ करने के लिए वो एरिया काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगा। तो इसी तरीके से हम जो जितनी भी प्याज हमने यहाँ पर पकड़ी हुई है उसको वन बाय वन लगा देंगे। ये सिंपल है, थोड़ा सा उंगली से आप उसमें छेद कर लीजिए। मिट्टी जो है आपकी बिल्कुल भुरभुरी, बिल्कुल मुलायम होनी चाहिए। तो देखिए जिस प्रकार मैं इसको यहाँ पर लगा रहा हूँ, आराम से जो है वो पौधा नीचे जड़ जो है उसकी चल जा रही है। ध्यान रखना है कि जब आप लगा रहे हैं तो जड़ पे ज़्यादा जोर ना पड़े और जड़ ना टूटे, तो अगर जड़ टूटेगी तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। तो ये जो जिग जैग है ये इसको ध्यान रखना है कि जहाँ पर आपका पहली लाइन का गैप है उसके बीच में आपको दूसरी लाइन पे जो है वो प्याज का पौध जो है वो लगानी है। तो इस तरीके से आप ये प्याज को जो है लगा सकते हैं। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ कि पानी का जो है हल्का हल्का इसमें स्प्रे कर रहे हैं। काफ़ी ज़ोर से जो है किसी लोटे मग से उससे पानी डालें, बिल्कुल जो बारीक स्प्रे है, बिल्कुल जो फॉग होता है पानी का, उसको जो है हल्का हल्का इसमें स्प्रे हम कर देंगे, जिससे जो है मिट्टी में नमी बनी रहेगी। ऑलरेडी ये जो मिट्टी थी इसमें ऑलरेडी नमी थी, लेकिन मैं फिर से थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल रहा हूँ कि जिससे जो है प्याज अच्छे से जड़ पकड़ ले। और ये स्प्रेयर की मदद से जो है वो हमने इस Raised Bed में जो है सारा सारा पानी।